नमस्कार डीवी नियूज में आपका स्वागत है उत्तरप्रदेश के बरेली में हैरान कर देने वाली घटना सामने आई है रात के अंधेरे में रोडवेस बस को मुस्लिम यात्रियों के नमास पढ़ने के लिए रोका गया जी हाँ इस दोरान बस के अन्य यात्रियों ने जम कर हंगामा किया बस ड्राइवर से कहा सुनी भी हुई यह मामला जैसे ही अपसरों की संग्यान में आया उन्होंने ततकाल बस के ड्राइवर और कंडेक्टर को सस्पेंड कर दिया वही परिवाहन निगम के अपसरों के मुताबिक रात का समय था रास्ते पर चारों और अंधेरा था ऐसे में यात्रियों से भरी जनरत बस को सुनसान रास्ते पर रोकना बस चालक की लापरवाही है बताया जा रहा है कि आरेम ने एरेम को बस के ड्राइवर के खिलाब सकत कारवाई का निर्देश दिया है वही निलम्मन के कारवाई पर बस का कंड़क्टर फूट फूट कर रोने लगा उसका कहना था कि उसका कोई दोश नहीं है वहाँ बेगुना है वही जानकारी के मताबिक बरेली से कौशाम भी जनरत बस जा रही थी शनिवार रात जब बस बरेली लखनव हाईवे पर पहुची तो बस के ड्राइवर और कंड़क्टर को कोची आत्रियों ने नमास पढ़िने की बात कही इस पर बस चालक ने राते के किनारे बस खड़ी कर दी इसके बात कोच लोगों ने नमास पढ़ी वही कोची आत्रियों ने इसका विरोध किया